हम देखते हैं कि यूज़र को कैसे क्रिएट करना है 2016 सर्वर के अंदर। तो हम यहाँ पे अपनी डेमो पे आते हैं 2016 सर्वर के अंदर। इसको हम मिनिमाइज़ कर देते हैं, क्लोज़ कर देते हैं। यहाँ पे यहाँ पे मैं राइट क्लिक कर देता हूँ, मैनेज। मैनेज में जैसे हम देखेंगे तो यहाँ पे अभी वो प्रोसेसिंग कर रहा है। तो यहाँ पे टूल्स है हमारे पास, टूल पे जाके हम किस पे आ जाएंगे, कंप्यूटर मैनेजमेंट के अंदर। कंप्यूटर मैनेजमेंट के अंदर यहाँ पे हमारे पास लोकल यूज़र्स एंड कंप्यूटर्स हैं, यूज़र पे आ गया। इवन share folder भी दिखा रहा है कि आपने कौन कौन से शेयर किए हुए हैं, बट अभी हम उस पर इंटरेस्टेड नहीं है। तो यहाँ पे हम अब क्या करने वाले हैं, न्यू यूज़र। तो हमारे पास जो यूज़र है वो टेस्ट यूज़र है, जो पासवर्ड है A S D F hash one two three four. तो यहाँ पे भी हमने डबल वेरीफाई कर देना, तो इसको हमने अनचेक कर देना। तो अब हमने ये यूज़र क्रिएट कर दिया, तो यहाँ पे ये नज़र भी आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, विंडो 10 पे जाते हैं, उसको एक बारी रीस्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि कई बारी वो ऑथेंटिकेशन पूछता नहीं है दोबारा से वंस, अगर एक बारी हमने अगर ऑथेंटिकेशन कर दिया है तो हम इसको एक बारी रीस्टार्ट करते हैं। और फिर क्या करेंगे, स्लैश स्लैश सी सिक्सटीन और सॉफ्टवेयर फोल्डर का नाम दे देंगे और फिर देखेंगे कि वो username password पूछता है। तो आपने हमेशा ध्यान रखना है स्मूथ networking के लिए एक कॉमन यूज़र का होना। अगर आप देखोगे, याद करोगे कि आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी के अंदर या अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वो आपको हमेशा कहते थे कि इस यूज़र से लॉगिन करिए, तो उससे क्या होता है, वो कॉमन यूज़र है, वो सर्वर पे भी है, तो इसलिए आपको तब username password नहीं देना पड़ता। तो यहाँ पे जो भी पासवर्ड, तो मैं इससे लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हम क्या स्पेसिफाई करेंगे, सी सिक्सटीन स्लैश सॉफ्टवेयर। तो अब इस बार उसने username password नहीं पूछा है, तो ये ध्यान रखना है। और प्लीज़ ध्यान रखना है, कई बार अगर आपका आ, नाम से नहीं काम चल रहा तो आप यहाँ पे एड्रेस भी दे सकते हो, सी एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट सिक्सटीन, और हमारा जो फोल्डर का नाम था वो क्या था, सॉफ्टवेयर।
तो ऐसे पर ऐसे नाम याद रखना आसान होता है हमारे पास। तो ये हमने देखा है कि networking कैसे करनी है, कैसे बिल्कुल स्मूथली networking करनी है। तो अगर मैं एक बारी फिर सारा कुछ हम एक समराइज़ कर देते हैं कि भाई हमने जो networking के लिए है वो क्या किया था, एक प्रॉपरली हमने ये एड्रेसेस वगैरह देने की सोची थी कि विंडो 2016 सर्वर को ये ऐसे एड्रेसेस देनी है, 16 देंगे इसको 10, मास्क ये होगा, इसका मास्क ये है। फिर हमारे पास जो नाम C sixteen C ten net net. तो उसके बाद हमने क्या किया, एक लैब डायग्राम सी बना लिए ताकि आपको समझ लगे। यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर और ये वाला username password है, यहाँ पे टेस्ट यूज़र ये वाला पासवर्ड है। तो उसके बाद हमने ब्रिज networking कर दी दोनों विंडो 10 और 16 में। उसके बाद हमने क्या कर दिया, नेट चेंज अडेप्टर सेटिंग 2016 के अंदर जाके क्या किया, एड्रेस दे दिया 16 वाला। और फिर हमने क्या कर दिया, कंप्यूटर नेम और चेंज कर दिया। क्विकली हम एक बारी रिवाइंड कर, तो सी सिक्सटीन नेट दे दिया। फिर हमने पिंग करने की कोशिश की और उससे पहले हमने विंडो 10 को भी सेटिंग्स कर दी, प्रॉपर्टीज़ पे जाके एक उसको एड्रेस दे दिया 10 वाला और नाम क्या दे दिया सिस्टम को, ये वाला सी टेन और सिक्सटीन, सी टेन और जो वर्क ग्रुप था वो नेट। उसके बाद हमने 2016 पे जाके देखा पिंग नहीं कर रहा, तो फिर हमने क्या किया, दोनों जगह जाके फायरवॉल्स को ऑफ किया, उसके बाद पिंग करने लग गया। उसके बाद हमने एक फोल्डर बनाया सॉफ्टवेयर, उसके अंदर एक टेस्ट फाइल बनाई, उसको रीड ओनली मोड में शेयर कर दिया। तो शेयरिंग करने के बाद हमने जब क्लाइंट पे आए, क्लाइंट पे बैठ के आपने इस तरह सर्च करना है और हमने देखा कि वो क्या कर रहा है, username password पूछ रहा है। तो इसको प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने क्या किया, 2016 सर्वर के अंदर एक सेम ही यूज़र क्रिएट कर दिया जो क्लाइंट सिस्टम पे है, हमारे केस में टेस्ट यूज़र। फिर हमने देखा कि जो networking है वो बड़ी स्मूथ है। तो आगे हम कुछ एडवांस टॉपिक कवर करेंगे। ये हमारी basics of window networking हमारी कंप्लीट हुई।